आपके सामने है class fifth English New Gems Ratna Sagar lesson number one, Oliver finds a home. तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम चैप्टर के इंट्रो के बारे में जानने वाले हैं। इंट्रो इस चैप्टर की स्टार्टिंग में यहाँ पर लिखा हुआ है। लिखा हुआ है एक छोटा सा हिस्सा है। एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है एक छोटा सा हिस्सा। एक छोटा सा हिस्सा है एक नोवेल का। नोवेल का नाम है ओलिवर ट्विस्ट। इस कहानी में ओलिवर एक अनाथ बच्चा है जो अनाथालय से भाग चुका है क्योंकि उसके साथ बुरा व्यवहार किया जाता था अनाथालय में और वो चोरों की मांद में जा पहुँचा है। तो वो चोर ओलिवर को एक घर में चोरी करने के लिए अपने साथ लेकर जाते हैं, पर घर के नौकर उन चोरों को वहीं पर रोक लेते हैं। बाकी सभी चोर ओलिवर को घायल ही छोड़ जाते हैं और भाग जाते हैं वहाँ से। घर के नौकर उस ओलिवर को घायल अवस्था में ही घर के अंदर लेकर जाती है और अब आगे ओलिवर के साथ क्या होने वाला है हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। सीन वन में दो लेडीज, ठीक है, दो महिलाएँ एक साथ एक रूम में बैठी हुई हैं। फर्स्ट है यहाँ पर मिसिस माइली और सेकंड है यहाँ पर ये रोज, ठीक है। मिसिस माइली और रोज बड़ी ही बेसब्री के साथ डॉक्टर के आने का इंतजार कर रही हैं। रोज कहती है कि मुझे ल, मुझे अभी अभी किसी के सवारी की आने की आवाज़ सुनी, ये ज़रूर डॉक्टर लोसबर्न होने चाहिए। जब डॉक्टर लोसबर्न उनके घर के अंदर आते हैं तो रोज उनके स्वागत करते हुए कहती है, ओ प्लीज़ आप हमारे साथ ऊपर चलिए और उस बेचारे बच्चे को देखिए। तो डॉक्टर कहती हैं, सर्टेनली, ज़रूर, मैं ज़रूर देखूंगा, आप मुझे उस रूम तक लेकर चलिए जहां पर वो बच्चा आराम कर रहा है। डॉक्टर काफ़ी समय तक अपने उस मरीज के साथ रहता है और कुछ चीज़ें लाने के लिए भी कहता है, जैसे वो उसके इलाज करते वक्त थोड़ा गर्म पानी मंगाता है और साथ ही कुछ साफ सीट्स, कुछ साफ कपड़े मंगाता है। तो जब उसका इलाज होता है, हो जाता है तो कुछ समय बाद उस वो डॉक्टर वापस डाइनिंग रूम में आता है जहाँ पर वो लेडीज़ बैठी हुई थी। अब लेडीज़ के साथ वो बातचीत कर रहा है। मिसिस माइली कहती हैं कि मुझे उम्मीद है वो अब खतरे से बाहर है। तो डॉक्टर कहती हैं, नो, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो जल्दी ही दो हफ्ते, दो या तीन हफ्ते में, सॉरी एक या दो हफ्ते में सही हो जाएगा। क्या आपने उस चोर को, उन चोरों को देखा था? तो ये लेडीज़, ये दो लेडीज़ हैं, इन्होंने उस चोर को नहीं, उन चोरों को नहीं देखा था, क्योंकि जब वो चोर घर के अंदर आ रहे थे तो ये घबरा गई थी, इन्होंने चोर को नहीं देखा। मिसिस माइली कहती हैं, ये तो बेचारा एकमात्र बच्चा है, ये छोटा सा बच्चा चोर कैसे हो सकता है। रोज़ कहती है, ओ बेचारा बच्चा, आंटी प्लीज़ इसको जेल में ना भेजना। डॉक्टर कहते हैं, हम इन बातों को किसी और कमरे में जाकर कर करते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहेंगे कि ये बच्चा जाग जाए।
तो तीनों के तीनों डॉक्टर, मिसेस माइली और रोज तीनों दूसरे कमरे में चल जाकर बातचीत कर रहे हैं और बड़ी ही धीमी आवाज़ में बोल रहे हैं, जिससे कि वो बच्चा ओलिवर जाग ना जाए। तो यहाँ पर डॉक्टर कहते हैं कि हमें उस बच्चे की बातें सुनना सुननी चाहिए जब वो जाग जाएगा। अगर वो बेकसूर निकला तो हम उसकी मदद करेंगे और अगर वो अपराधी निकला तो हम उसे पुलिस को सौंप देंगे। तो इस पर मिसेस माइली कहती है कि मैं आपकी बात से एग्री हूँ, मैं आपकी बात बिल्कुल सही समझती हूँ, पर मुझे अभी भी वो बेगुनाह लग रहा है, बच्चा निर्दोष लग रहा है। तो शाम को जब बच्चा ओलिवर जागता है तो वो बड़ा ही थका हुआ महसूस करता है, फिर भी वो बड़ी उत्सुकता के साथ उनको अपनी कहानी बताता है। वो कह, कह बताता है कि कैसे मुझे उन चोरों ने, मुझे वो चोर मुझसे बड़ा ही बुरे काम करवाना चाहता था, वो हम वो चोर मुझसे आपका घर चोरी कराना चाहते थे और वो मुझे ऐसी ही घायल अवस्था में यहाँ से छोड़कर भाग गए। तो ये दोनों लेडीज़ रोज और मिसिस माइली उसकी दुखी भरी कहानी को सुनकर बड़ी ही प्रभावित होती हैं। और यहाँ पर रोज़ कहती है उसकी कहानी सुनने के बाद, क्योंकि उसे बड़ी ही दुख भरी कहानी लगती है बच्चे की, वो कहती है कि अब हमें इस बच्चे को पुलिस को नहीं सौंपना चाहिए, हमें नहीं चाहेंगे कि पुलिस इसको ले जाए। तो मिसिस माइली कहती है कि मैं इस बच्चे का एक बाल भी बांका नहीं होने दूंगी, बाल भी बांका नहीं होने दूंगी मतलब उसे नुकसान नहीं पहुँचने दूंगी। हमें बस यही प्रिपेयर करना है, अब हमें यही सोचना है कि सर्वेंट को क्या बोलना होगा जब पुलिस आएगी। तो पुलिस के आने के लिए वो सर्वेंट्स को तैयार करती है, उन्हें बताती है कि उन्हें क्या-क्या बोलना है जब पुलिस आएगी। तो फिर अगले दिन उस समय फिर बाद में पुलिस आती है और इंक्वायरी करती है, अपनी जांच करती है रोबरी के बारे में, चोरों के बारे में पूछती है। तो नौकर एक एक करके जवाब देती है। फर्स्ट सर्वेंट कहती है कि वो रोबर्स जो चोर थे वो दो थे और वो बड़े ही बुरे लग रहे थे। और यहाँ पर सेकंड सर्वेंट कहता है कि मुझे उम्मीद है आप उन दोनों चोरों को ढूंढ लोगे और उन्हें सजा दोगे। थर्ड नौकर कहता है कि लिटिल ओलिवर, वो छोटा बच्चा ने, बच्चे ने तो अपने आप को खेलते वक्त घायल कर लिया था। तो पुलिस इन तीनों सर्वेंट्स की बातें मान लेती हैं और ओलिवर को शांति से वहाँ पर छोड़कर चले जाते हैं। फिर बाद में मिसिस स्माइली और रोज उस ओलिवर की देखभाल करने लगती हैं। जैसे यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो, मिसिस स्माइली पूछ रही हैं ओलिवर से, क्या आप एक और पीस खाना चाहोगे डियर? तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद उसकी ज़िंदगी बहुत ही बिल्कुल बदल जाती है। अब हर रोज़ ओलिवर एक जेंटलमैन के पास जाता है, ये है जेंटलमैन, उनके पास जाता है जिससे कि वो पढ़ना और लिखना सीख सके। वो इसे पढ़ना और लिखना सिखाते हैं। जैसे कि यहाँ पे अब वो पढ़ा रहे हैं इस बच्चे को, ओलिवर को, और कह रहे हैं today we will read from page fourteen onward, हम फ्रॉम फोर्टीन पेज के आगे से पढ़ेंगे। और अब हर रात उसकी अच्छी होती है, वो बड़ी ही शांति के साथ, बड़ी ही शांत स्वभाव से अपने बेड पर अपने रूम में सो सकता है। और इसी तरीके से पूरे तीन महीने बीत चुके हैं और वो ये तीन महीने उसकी ज़िंदगी के सबसे खुशी वाले दिन हैं ओलिवर ट्विस्ट के लिए।
तो इस तरीके से ये ओलिवर ट्विस्ट की कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है। अगर वीडियो अच्छी लग रही है आपको तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज में जल्द ही आपको इस चैनल पे, आपके लिए इस चैनल पे अपलोड कर दूंगा या फिर आपको इस चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका एक्सरसाइज का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर सभी चैप्टर्स को देख सकते हैं। And thank you, have a nice day, bye bye.